हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है अपने YouTube channel Virender Negi vlogs में। और जैसे कि आप जानते हैं कि आजकल Winter Pruning सीजन स्टार्ट हो चुका है और first first video YouTube channel पे अपलोड हो चुकी है Pruning से related, specially plum ki Pruning. और ये जो मेरे पास वैरायटी है ये मैरीपोजा है और जितनी भी plum की वैरायटीज़ है सभी की जो Pruning है थोड़ा हल्का फुल्का चेंज ज़रूर रहता है। तो मैंने पहले वीडियो में भी ये मेंशन किया कि जो मैरीपोजा का जो पेड़ है इसकी ग्रोथ काफ़ी ज़्यादा होती है, तो हमें इसे काफ़ी अच्छे से ट्रेन करना पड़ता है शुरू में, क्योंकि बाद में हमें दिक्कत ना आए। क्योंकि आपको भी पता है कि पेड़ का जो डाया है बहुत मैटर करता है और जो हमारी जितनी भी टहनी है बिल्कुल बाहर कुछ होनी है, अंदर काफ़ी स्पेस होना चाहिए। जब हम तुड़ान करें या Pruning करें तो हमें घूमने फिरने के लिए काफ़ी स्पेस होना चाहिए और सनरेज के लिए भी ज़्यादा मैटर करता है। तो आज आपको हम बड़े पेड़ पे बताएंगे कैसे हम Pruning करेंगे, तो आप कि हमें कैसे इसको प्रून करना है और किस तरह से हमें इसकी डायरेक्शन, मतलब हमें देखना है बीच में टहनियाँ अगर घनी तो नहीं है। तो अब हम स्टार्ट करते हैं। अब हम स्टार्ट करते हैं तो बारीकी से हम समझेंगे और चैनल पे अब Pruning की वीडियो काफ़ी ज़्यादा रहेगी और जो Pruning सीखना चाहते हैं खासकर plum की, तो वो बने रहिए चैनल पे और सब्सक्राइब भी कीजिए क्योंकि आपको बहुत ज़्यादा नॉलेज मिलने वाली है। तो यहाँ से हम स्टार्ट करेंगे। तो पहले तो हमने यहाँ पे इस वाली टहनी का ड्रेसिंग किया। तो मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि जो पेड़ है ना उसका जो नीचे वाली जितनी भी टहनी है ना उनमें ज़्यादा ग्रोथ रहती है कम इन कंपैरिजन टू ऊपर वाली टहनियों पे, क्योंकि जो ऊपर वाली जितनी भी टहनियाँ है ना ये कंपटीशन मतलब ऊपर की ओर सनरेज की ओर ज़्यादा कम्पीट करती रहती है, ऊपर जाती रहती है। तो जितना टहनी बैंड रहती है ना उसमें स्पर ज़्यादा आते हैं क्योंकि उसका कम जो उसकी ग्रोथ है रिवर्स होती है और जितने भी स्पर है इसमें ग्रोथ चली जाती है। तो इसमें काफ़ी ज़्यादा फ्रूटिंग होगी इस साल, ये मुझे लग रहा है। देखिए ये सारे स्पर हैं, ये सारे फ्रूट हैं, यहाँ पे फ्रूट आने वाले हैं ये वाले, और इसे हमने छोड़ दिया है। तो वो मैंने फर्स्ट वीडियो में बताया कि हम क्यों छोड़ रहे हैं। तो यहाँ से हम स्टार्ट करते हैं। तो देखिए जब आपके पास इस तरह की सिचुएशन होती है तो आप कैसे करेंगे यहाँ पे वर्क। तो पहले तो हम देखेंगे कि ये, ये वाला जो टहनी है ये हमारे लिए काम की है कि नहीं है। तो काम की है, अभी हमें ऐसा लग रहा है। पहले यहाँ पे स्टार्ट करेंगे। तो इस साइड को हम नहीं इसको ट्रेन करेंगे क्योंकि इस साइड को अगर हम ट्रेन करेंगे तो यहाँ पे ये आने वाला है। तो हम इस साइड को ट्रेन करेंगे। अगर आप दूर से देखेंगे ना तो यहाँ पे गैप काफ़ी ज़्यादा हमें लग रहा है इन दोनों, मतलब जितनी भी टहनी यहाँ पे है। तो हम क्या करेंगे, इसको यहाँ से ही रिमूव कर देंगे इस तरह से, ठीक है। अब यहाँ से रिमूव करने के बाद इससे हमने यहाँ से किया क्योंकि यहाँ पे हमें फ्रूट चाहिए, ठीक है।
तो अब आप देख सकते हैं, इसको हमने यहाँ से इस साइड को ट्रेन किया, ठीक है। तो इसके बाद ये वाली जो टहनी है, इसमें काफ़ी ज़्यादा फ्रूट है, इसको हम यहाँ से ऐसे करेंगे। इसे हम यहाँ से रिमूव नहीं करेंगे क्योंकि हमें फ्रूट चाहिए। तो ये फ्रूट वाली टहनी है, तो हल्का सा यहाँ से हमने किया, तो इसमें इसको हम ट्रेन करेंगे, इसको यहाँ से हम रिमूव करेंगे। और अब मैं सीढ़ी पे चढ़ चुका हूँ, तो चलो सीखते हैं। सबसे पहले हम यहाँ से स्टार्ट करेंगे। तो हमने क्या करना है कि हमने ये भी देखना होता है कि स्टार्टिंग पॉइंट इसका, और हमें बाद में भी देखना है कि बाद में ये प्रॉब्लम ना करे। हमें ऐसा लगता है प्रॉब्लम नहीं करेगी, और यहाँ से कोई भी बीमार नहीं बना है, कोई इस तरह की कोई टहनी नहीं है जिसे हमें आगे भेजें। तो ये वाली हमें अच्छा लग रहा है कि इसको हम आगे भेज सकते हैं, तो इसको हम यहाँ से रिमूव करेंगे क्योंकि यहाँ पे हमें फ्रूट चाहिए। तो इसको हम यहाँ से ऐसे रिमूव करेंगे और इसको हम यहाँ से रिमूव करेंगे ऐसे। तो अब ये वाली टहनी यहाँ से ट्रेन होती रहेगी। अब देखिए ये वाली जो टहनी है ना, ये फ्रूट वाली टहनी है, ठीक है जी। तो अब अगर हम यहाँ से इसको कट करते हैं तो जो हमारी ग्रोथ है ना, तो ये जो स्पर हमारे पास अभी नए वाले हैं तो इनको चली जाएगी, तो यहाँ पे फ्रूट हमें अच्छा मिलेगा। तो अंदर वाली टहनी तो सारी हमने रिमूव करते रहना है, जो हमारे किसी काम की नहीं है। अभी बाहर जितना हम बाहर को ट्रेन करते रहेंगे उतना हमारे लिए बेटर है। तो जितने भी ये हमारे पुराने स्पर हैं इनको ना हल्का हल्का टिप करते रहना ताकि ये डेवलप हो, ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो। और यहाँ पे देखिए ये वाली जो टहनी है ना, ये ऐसे ऐसे यहाँ तो जाएगी पर ये इस, इसके साथ टकराएगी। तो इसको हम यहाँ से हल्का सा कट करेंगे ताकि यहाँ से और भी टहनी बाहर को आए, या, या तो यहाँ पे हमें फ्रूट मिले। तो ये, ये वाली तो हमने यहाँ से रिमूव करते रहना है। और देखिए ये वाली चीज़ें सीखने लायक है। अब ये देखिए यहाँ पे जो जंक्शन है, जंक्शन मतलब काफ़ी सारी टहनियाँ, तो अगर हम इसको छोड़ते हैं तो ये बाहर जा रही है, ये अंदर जा रही है, तो ये हमें डाया सही दे रही है, तो इसे हमें यहाँ से रिमूव करना है, ठीक है जी। और इसी तरह आप सीखते भी जाइए। और यहाँ पे देखिए अब क्या है, ये वाली टहनी इस साइड ज़्यादा जा रही है, तो इन दोनों में डिस्टेंस बाद में क्या होगा, हमें दिक्कत आएगी। तो हमने क्या करना है, इस वाली टहनी को हमने काटना है यहाँ से ऐसे। इस वाली में हमने जो कट देना है ना, तो आईज का जो हमें आईज अपनी साइड इस साइड को आए, आईज अगर इस साइड को आएगी तो डिस्टेंस अपने आप ही खत्म हो जाएगा बाद में।
अब इस वाली टहनी की टर्न है, इसको हमने यहाँ से रिमूव करना है, चीज़ ऐसे ऐसे, और इसको हमने हल्का सा यहाँ कट देना है। कट मैंने आपको बताया कि ऐसी जगह देना जहाँ आइज, और इसको हमने यहाँ से रिमूव करना है ऐसे, ताकि हमारा डाया बाहर को ही बनता रहे। पहले तो हमने ये देखना कि कोई टहनी किसी दूसरी टहनी को डिस्टर्ब तो नहीं कर रही है। तो अब हम स्टार्ट करते हैं, यहाँ से स्टार्ट करेंगे। देखिए अब ये वाली जो टहनी है ना, तो ये कहाँ जा रही है, अंदर की ओर जा रही है। तो इसमें फ्रूट भी काफ़ी आने वाले हैं, क्योंकि ये देखिए ये आपके फ्रूट वाले इस पर है, यहाँ पे पिछले साल आ चुका था। तो इसको हम अगर यहाँ से काट देते हैं तो जो हमें इस साल फ्रूट मिले मिलने वाले वो नहीं मिलेंगे। तो इसको हम थोड़ा सा यहाँ से फ्रूट के लिए यहाँ से काटेंगे इसको। अगर इसमें फ्रूट नहीं आए तो अगले साल इसको हम पीछे से ही रिमूव करेंगे। तो इसे तो असली ट्रेनिंग कहते हैं। कई बार हम कहते हैं ना फ्रूट नहीं आ रहे, तो Pruning पे डिपेंड रहता है। अगर आपकी Pruning अच्छी रहती है तो फ्रूट ऑफ सीज़न में अच्छे फ्रूट मिलेंगे आपको। ऑन सीज़न में तो फ्रूट आते ही हैं, पर प्रूनर पे काफ़ी ज़्यादा डिपेंड करता है। देखिए ये वाली टहनी है, अगर आपको लगता है अगर इसको मैं यहाँ से रिमूव कर दूँ तो नुकसान मुझे क्या होगा, जो मुझे यहाँ पे फ्रूट मिलने वाले वो नहीं मिलेंगे। हाँ ये भी हो सकता है कि आप सोच रहे हो कि ये डिस्टर्ब कर रही है यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा, तो ऐसा कुछ नहीं है। इसको यहाँ से आप हल्का सा रिमूव कर सकते हैं। तो इस कट देने से जो इसकी ग्रोथ जो है रिवर्स हो जाएगी, और रिवर्स होने से जो यहाँ पे फ्रूटिंग होगी काफ़ी अच्छी होगी। <clears throat> अब यहाँ पे भी काफ़ी ज़्यादा फ्रूट है, तो हमें प्रूनर को पता होना चाहिए जो कटर होता है तो आपके फ्रूट कौन है, हर एक चीज़ का नॉलेज। अब इस टहनी को हमें ना काटना पड़ेगा, क्योंकि ये ऊपर जाके ना यहाँ पे प्रॉब्लम करेगी। तो इसको हमने यहाँ से रिमूव किया ताकि ये स्पेस भी काफ़ी ज़्यादा हमें मिल भी रहा है। अब यहाँ पे आते हैं इस, अब ये वाली जो टहनी है ना, तो पिछले साल यहाँ पे दो फ्रूट थे, देखिए एक ये वाला, एक ये वाला। तो इसको हम यहाँ से रिमूव करेंगे ताकि हमें यहाँ पे एक दो फ्रूट और इस साल मिले, क्योंकि ये स्ट्रॉन्ग पर है। अब इसको, ये अंदर वाली चीज़ है, इसको हम रिमूव कर, इसको भी हम रिमूव करेंगे ऐसे, ठीक है। अब आपका काफ़ी अच्छे से यहाँ पे Pruning हुई। तो यहाँ आइए, इसमें काफ़ी ज़्यादा फ्रूट हमें नज़र आ रहे हैं। तो ये चीज़ समझने लायक होती है। देखिए हमें ना पेड़ को बाहर को बनाना है, डाया अंदर की ओर नहीं ले जाना है, जितना खुला रहेगा ना उतना बेटर। तो ये चीज़ अंदर की ओर जा रही है, ये वाली टहनी, इसको हम यहाँ से रिमूव, इसको हटा दें, इसको भी हटा दें, इसको भी हटा दें, ऐसे बाहर जाने दें।
अब हम नीचे आके देखेंगे जहाँ हमने Pruning की है उसमें हमने सही से की कि नहीं की, कोई टहनी किसी दूसरी टहनी को डिस्टर्ब तो, तो नहीं कर रही है, जो हमारा मेथड है उसमें कोई हमने कोई गलत तो नहीं कट किया कहीं। तो ये वाला एरिया जो आप देख रहे हैं इसमें हमने Pruning की, तो इस वाले एरिया में अभी Pruning करने को अभी है। तो डिफरेंस आपके सामने, यहाँ कितना नीट एंड क्लीन और काफ़ी अच्छा स्पेस भी हमने मैनेज कर दिया है। और इस साइड काफ़ी ज़्यादा जंगल सा बन चुका है। एक टहनी सोच समझ के काटें रखें और पेड़ को अच्छा बनाएं, ये एक मकसद होना चाहिए। अब यहाँ हम जा रहे हैं तो बने रहिए। हमने ये भी देखना होता है कि अगर टहनी में फ्रूट ज़्यादा आने वाले हैं तो उस, वो टहनी फ्रूट्स को मतलब फ्रूट को संभाल भी पाएगी कि नहीं। तो हमारी जो Pruning है काफ़ी अच्छी होनी चाहिए। तो इसको हम यहाँ से आगे से रिमूव कर देंगे। अब क्या होगा, जो बाकी के जो स्पर है यहाँ पे इनको काफ़ी ज़्यादा मतलब ग्रोथ चली जाएगी, तो हमारे फ्रूट काफ़ी अच्छे आएंगे। हमें उतना ही चाहिए जितना ये संभाल भी पाएगी। ठीक है जी, हर एक चीज़ का ध्यान रखना हमें। तो हमारी सीढ़ी लग चुकी है, अब हम चल रहे हैं। अब हम यहाँ आ चुके हैं। तो यहाँ देखिए ये वाली जो टहनी है, ठीक है, और ये वाली टहनी, तो इन दोनों में आप देख सकते हैं काफ़ी यहाँ पे प्रॉब्लम हो रही है। स्पेस काफ़ी नहीं, कुछ मतलब स्पेस कुछ नहीं बच रहा है। और इस टहनी की जो स्ट्रेंथ है ना, इसमें फ्रूट है और हमें फ्रूट भी बचाना है, टहनी को भी रिमूव करना है। तो हमने क्या करना है, इसको यहाँ से कट करना है, ठीक है। उससे क्या होगा, हमें इस साल फ्रूट मिलेंगे। हाँ, यहाँ से कोई और ब्रांचेज आएगी तो अगले साल हम इसको यहाँ से हटा देंगे, ठीक है। तो हमें फ्रूट पे भी ध्यान देना है। तो हमारी Pruning ऐसी भी होनी चाहिए कि फ्रूट हमें मिलता रहे। या ऐसा भी होता है पेड़ बनाने के चक्कर में फ्रूट को ही हम उड़ा देते हैं तो फ्रूट फिर आते नहीं है और पेड़ को कोई बीमारी लग जाती है और पेड़ ख़त्म। तो हमें फ्रूट पे भी फोकस रखना है कि फ्रूट भी लाना है, पेड़ को भी बनाना है। तो यहाँ हमारी Pruning हो चुकी है कुछ टहनियों में। अब हम थोड़ा देखिए, अब हम बिल्कुल टॉप पे चढ़ चुके हैं क्योंकि सीढ़ी से कवर नहीं हो पा रहा है। एक चीज़ और आपको ध्यान रखनी है, जब पेड़ बड़ा होता है ना तो आपका मैक्सिमम फोकस क्या होना चाहिए, फ्रूटिंग पे होना चाहिए। क्योंकि जब पेड़ छोटा होता है तो आप पेड़ को उसमें ट्रेन करें, फ्रूट पे फोकस ना करें। और अब पेड़ बड़ा हो चुका है तो जब पेड़ बड़ा होता है तो उसको बनाने में उतना प्रॉब्लम नहीं होता, आपको बस उसकी मेंटेनेंस ही करनी होती है।
और ज़्यादा फोकस आपको फ्रूट पे देना होता है। अब जैसे यहाँ पे हम कैसे फोकस करेंगे, देखिए यहाँ पे हमारे फ्रूट है, पर यहाँ पे जो है ना स्लीपिंग आइज़ है, तो स्लीपिंग आइज़ को ओपन करने के लिए हमें क्या चाहिए, रिवर्स ग्रोथ। तो हमने यहाँ से कट करना है ताकि ये जो स्लीपिंग आइज़ है ये ओपन हो जाए, यहाँ पे हमें फ्रूट मिले ऐसे। और इसको हम यहाँ से रिमूव करेंगे क्योंकि हमारा जो फोकस है ना फ्रूट पे है। देखिए अगर आप ध्यान से अगर देखते हैं तो यहाँ पे फ्रूट था पिछले साल, तो यहाँ पे स्लीपिंग आइज ओपन हो जाएगी और हमें यहाँ पे इस साल भी फ्रूट मिलेंगे। तो अब मैक्सिमम फोकस आपका फ्रूट पे होना चाहिए। इसको तो आप पीछे से ही रिमूव करें, इसको भी आप पीछे से रिमूव करें, क्योंकि आपने यहाँ पे ऑलरेडी रखा हुआ है। ये आपकी प्लानिंग है, हो सकता है सक्सेस हो, हो सकता है ना हो, बट रिजल्ट मुझे तो हंड्रेड परसेंट पिछले साल भी मिले हुए हैं, तो इस साल भी मिलेंगे। अब यहाँ पे हमारी क्या ट्रेनिंग होती है, अब ये वाली टहनी है जो अंदर को जितनी भी शाखाएं आ रही है उनको हमने रिमूव करना है बिना सोचे समझे, ऐसे ऐसे ऐसे। अब सोचना किसके लिए है, सोचना है जो बाहर की ओर जा रही है। अब इसको हम रिमूव करेंगे ऐसे, इसको और इसको दोनों को रखेंगे। क्यों? क्योंकि हमें ऐसा लग रहा है कि रखना चाहिए, फिर नेक्स्ट ईयर देखेंगे, अगर हमें अच्छा नहीं लगा तो हटा देंगे। तो ये जो बाहर वाली इसको हल्का सा हमने कट किया ताकि यहाँ से और ब्रांच निकले, तो इसको हम छोड़ रहे हैं, देखते हैं नेक्स्ट ईयर के लिए क्या प्लानिंग। ये वाली जो टहनी है ना, ये बिल्कुल अंदर की ओर आ चुकी है, तो आपने कुछ नहीं देखना है, इसमें फ्रूट बहुत है, बट हमने इसको नहीं रखना है, हमने फ्रूट की प्लानिंग कहीं और करनी है, इसको हमने रखना ही नहीं है, ठीक है। और यहाँ पे हम फ्रूट की प्लानिंग कर सकते हैं, तो इसको हमने यहाँ से रिमूव करना है, ठीक है, ऐसे। तो जितना बड़ा पेड़ मैक्सिमम फोकस फ्रूट पे रखें। और अंदर वाली, अब देखिए यहाँ पे दो है, ठीक है, अब यहाँ पे भी दो थी, यहाँ पे हमने इसलिए रखी कि स्पेस काफ़ी है, तो इसको हम देखेंगे कैसे लेके जाता है अगले साल। तो देखो दोस्तों हम छोड़ रहे हैं, अगर आपने पार्ट वन नहीं देखा तो पार्ट वन ज़रूर देखें कि हम इन शाखाओं को क्यों छोड़ रहे हैं। तो यहाँ पे क्या है, डिस्टेंस आप देख सकते हैं काफ़ी कम है, तो इसको रिमूव कर देंगे और यहाँ पे हल्का सा टिप देंगे ताकि यहाँ से ब्रांच बाहर के लिए हमारे लिए बने, और इन्हें हम हल्का हल्का टिप देंगे ताकि जो रिवर्स ग्रोथ रिवर्स हो और हमें और भी स्पर मिलते रहे। अब यहाँ पे क्या रहता है ना, तो मतलब मैं मैक्सिमम ऐसे ही रहता है कि बहुत सारी ब्रांचेस आपको मिलती रहती है जहाँ से हमने पिछले साल कट किया है। तो यहाँ पे हमने इसको रखना है मेन को, तो ये जो अंदर वाली है ना, ये तो बिना सोचे समझे आपने इसको हटा हटा देना है, और इसको हम रख नहीं सकते। अगर ये वाली ब्रांच नहीं होती तो इसको हम ज़रूर रखते, तो इसको हमने हटा देना है ऐसे।
और यहाँ पे ऐसे, ठीक है। अब ठीक है ना, अब डिस्टेंस आपके लिए बराबर और पेड़ काफ़ी खुला डुला होना चाहिए। मैंने आपको कहा भी है क्योंकि मैरीपोजा की ग्रोथ काफ़ी ज़्यादा होती है, तो आप ये ना समझे कि आप, क्योंकि ये हमने करके देखा है, हर साल हम सीख रहे हैं कुछ ना कुछ, क्योंकि मैरीपोजा की ग्रोथ काफ़ी ज़्यादा थी। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा फ्रूट है। अगर हमने इसको कट नहीं दिया तो होगा कुछ नहीं, हो सकता है यहाँ पे ज़्यादा फ्रूट आए तो हमें ज़्यादा फ्रूट नहीं लेने छोटी जैसी टहनी पे, इसको हमने यहाँ से रिमूव करना है, हमने यहाँ पे फ्रूट लेना है। अगर यहाँ पे अगर यहाँ पे दो मैरीपोजा मतलब दो फ्रूट भी आए काफ़ी है, क्योंकि हमारे पास यहाँ भी ऑप्शन है, यहाँ भी ऑप्शन है, काफ़ी सारी ऑप्शन है। तो हर एक चीज़ आपको ध्यान दें। जो ये वाली टहनियाँ है ना, ये आपने रिमूव करनी है, अंदर वाली ये रखनी है बाहर के लिए, ठीक है जी। अब यहाँ आइए इस साइड, अब इसको हमने रखना है कि नहीं रखना है, इसको हमने रखना है और ये जो नीचे वाली है ना इसको उड़ा देना है। क्यों? क्योंकि ये वाला स्पेस हमें, ये वाला, ये वाला स्पेस हमें काफ़ी खाली चाहिए। ये तो ठीक है अपनी, अगर इसको हम यहाँ से रिमूव करते हैं तो भी ये दिक्कत कर रही है, ये अपनी जगह सही है, तो इसको हम रखने वाले हैं। बस इसको मेंटेनेंस करें यहाँ से ऐसे, और यहाँ से इसको टिप करें बाहर के लिए, और इसको भी टिप करें क्योंकि इसमें काफ़ी ज़्यादा फ्रूट हमें नज़र आया, ताकि हमें ब्रांच भी चाहिए ना आगे के लिए। इस वाली को तो हम वहाँ से रिमूव कर देंगे पीछे से, ताकि ये, ये जो गैप है ना अपने आप मेंटेन हो, क्योंकि काफ़ी कमज़ोर भी लग रही है मुझे, क्योंकि इसकी जो ग्रोथ उस वाली ने ले ली है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं ये वाली जो टहनी है ये डिस्टर्ब भी कर रही है, क्योंकि ये काफ़ी बीच में लगी हुई ये वाला एरिया इसने कवर किया हुआ है, और ग्रोथ भी काफ़ी इसने ले ली है, और ये भी काफ़ी टॉप पे है। अगर नीचे होती तो हम कुछ इसका करते, बट टॉप पे ये बेफालतू में ग्रोथ को खा रही है, तो इसको हम ऐसे यहाँ से रिमूव कर देंगे, ठीक है। और फ्रूट के लिए हम यहाँ पे छोटी टहनियों पे प्लानिंग करेंगे, ठीक है। यहाँ ऐसा कट करेंगे इसको, यहाँ से कट करेंगे ऐसे, ठीक है, छोटा छोटा कट, और यहाँ पे इसको, और अंदर की ओर, अंदर की ओर नहीं रखनी है हमने, बाहर वाली ही टहनियाँ ट्रेन करनी है। अब यहाँ पे आते हैं, ये अंदर की ओर जा रही है, इनको हमने रिमूव करना है ताकि बाहर की ओर ही रहे सब कुछ। क्योंकि अंदर मैंने आपको पहले बताया है कि अंदर अगर रखा तो सनरेज आपका फ़र्स्ट चीज़ सनरेज के लिए वर्क करना है। सेकंड आपने जब तुड़ान करना है तो Pruning करनी हो तो जब आप पेड़ के अंदर चढ़े हैं तो आपके पास स्पेस काफ़ी होना चाहिए, ठीक है जी? क्योंकि आपकी पेड़ की ग्रोथ काफ़ी ज़्यादा है तो आप डरे ना इस चीज़ के लिए। मुझे कोल्ड भी हो चुका है। अब देखिए, आपकी जो स्किल है ना, यहाँ पे वर्क करती है। अब आपके पास ये दो शाखा है है भी बाहर के लिए अंदर जा नहीं रही है। तो हमने क्या करना है, हमने इसमें कोशिश करनी है कि इसको तो हटा था। हम अगर इसको हटा देते हैं तो क्या होगा, बैलेंस काफ़ी बाहर जाएगा, थोड़ा हमें अंदर भी चाहिए। तो हम इसको यहाँ से टिप कर देंगे, ठीक है। अब यहाँ से टिप बाहर जाएगा, ये लीड करेगा, ये लीडर हमने बना दिया। तो हर टहनी में एक लीडर मैंने कहा कि चाहिए, तो इनको आप टिप कर दो, ठीक है। ये अब एक लीडर रह गया। जब एक लीडर रहेगा तो पेड़ की ग्रोथ काफ़ी अच्छी रहती है। और यहाँ पे थोड़ी सी दिक्कत कर दी हमने, हाँ, जो ये वाली टहनी हमने रखी तो है, तो इसके और इसके बीच में गैप काफ़ी कम लग रहा है। अभी तो छोटी, बाद में जब बड़ी होगी तो इसको हमें रिमूव करना ही पड़ेगा। तो बेटर है कि अभी से ही इसको रिमूव करें, क्योंकि ये जो एनर्जी खाएगी ना, अब डिस्टेंस काफ़ी ठीक हो गया। तो ऐसे, ठीक है जी। अब हम किस साइड आ रहे हैं, हम इस साइड आ रहे हैं। तो इस साइड क्या है, ये अंदर वाली हमने रिमूव कर देनी है ऐसे। देखिए Pruning बहुत इजी होती है, बस आपको कुछ चीज़ें ध्यान में रखनी होती है ऐसे, ठीक है। और इसको हमने रिमूव करना है, इसको तो हमने पीछे से ही रिमूव करना है, ठीक है, ओके। अब ये वाली जो टहनी है इसको हम छोड़ देते हैं, इसको हम नेक्स्ट ईयर देखेंगे। बट ये फिर भी ये वाली टहनी ना, ये फिर भी प्रॉब्लम करेगी, तो इसको हम क्या करते हैं, इसको हम पीछे से ही रिमूव करते हैं, फिर यहाँ पे हम फ्रूट लेंगे, ठीक है। देखिए इस पेड़ में जो है ना हमारी Pruning ख़त्म हो चुकी है। तो अब हम आपको फाइनल टच बताते हैं कि पेड़ की अब हालत कैसी हो चुकी है। ये देखिए हमने ये छोड़ दिया है, क्योंकि हमने आपको कहा कि हमें ना अब ग्रोथ जो है पेड़ की रोकनी है, ताकि जो ग्रोथ है ना रिवर्स हो, ठीक है, जो स्लीपिंग आइज ओपन हो, ज़्यादा से ज़्यादा बीमे बने। अब हमारा फोकस फ्रूट पे ज़्यादा रहेगा, ठीक है। इस साइड आप देख सकते हैं, ये देखिए टॉप का व्यू बिल्कुल स्पेस मेंटेन करके रखा है। आप अगर पेड़ पे चढ़ेंगे तो आप जितने अगर काफ़ी ज़्यादा मोटे भी हैं तब भी आप बड़े आराम से पेड़ पे चढ़ सकते हैं, तुड़ान कर सकते हैं, घूम सकते हैं। ये देखिए, अब हम थोड़ा नीचे, ये बड़े आराम से आप देख सकते हैं पेड़ में हमने कैसे वर्क किया और काफ़ी स्पेसिंग, कोई स्पेस की प्रॉब्लम नहीं होगी अब। और एयर क्रॉसिंग, सनरेज आप घूम सकते हैं पेड़ में। फ्रूट भी हमने काफ़ी ज़्यादा फ्रूट हमने रखे भी हैं। और ये देखिए, पहले आप वीडियो को चाहे बैक कर लेना, तो हमने जब ये इस वाले पोर्शन में Pruning की थी, इस वाले पोर्शन की हालत कैसी थी और अब कैसी है, और पूरे पेड़ को आप देख सकते हैं बिल्कुल आराम से नीचे से ऊपर तक। ये देखिए, थोड़ा जूम करके भी आपको बताते हैं। ये देखिए, उस साइड से भी आपको दिखाते हैं, किसी भी साइड से आप देखें, ये देखिए आप बिल्कुल अच्छे से आप देख सकते हैं। काफ़ी स्पेस और और पेड़ को जितनी भी टहनियाँ मैंने आपको बताया कि बाहर की ओर छोड़नी है, अंदर के लिए, अंदर के लिए नहीं रखनी है, क्योंकि प्रॉब्लम हो जाएगी। अंदर के लिए अगर रखेंगे तो बहुत तंग हो जाएगा, जब आप पेड़ में चढ़ेंगे आपके लिए स्पेस नहीं रहेगा और पेड़ काफ़ी घना हो जाएगा। उस कारण से क्या होता है ना, पेड़ काफ़ी डैमेज हो जाता है। जितना आप पेड़ को फैलाव देंगे, क्योंकि मैरीपोजा का पेड़ काफ़ी ग्रोथ रहता है, कितना आप देख सकते हो ना, काफ़ी हमने फैलाव दे दिया है, वहाँ से भी, इस साइड से भी, इस साइड से भी। तो इससे पेड़ नया रहता है, कभी बूढ़ा नहीं होता है, काफ़ी बड़ा भी होता है। जितना बड़ा पेड़ होगा उतना ज़्यादा आपको फ्रूट मिलने के चांसेस ज़्यादा बढ़ जाते हैं। तो आज की ट्रेनिंग में इतना ही। अब मिलते हैं आपसे नेक्स्ट डे और पार्ट थ्री में। पार्ट थ्री में मैं आपको और भी barikiya बताऊंगा। जितना आप देखते रहेंगे उतना आप सीखेंगे। एक वीडियो से आपको ज़्यादा कुछ पता नहीं चलेगा। अलग-अलग पेड़ की अपनी अपनी स्ट्रेंथ होती है, अलग-अलग पेड़ में अलग-अलग ब्रांचेज होती हैं, तो उनको कैसे मैनेज करना है, कैसे ट्रेन करना है, यही तो Pruning में सीखना है। क्योंकि एक पेड़ से, इस पेड़ में तो आपने सीख लिया, अगर हम इस पेड़ में अब देखें तो इस पेड़ की शक्ल कुछ और बोल रही है, इसका कुछ डाया अलग बोल रहा है, इसकी ब्रांचेस कुछ अलग से है। तो मेथड वही है, बस कैसे हमने ट्रेन करना है, कैसे इनको मैनेज करना है। तो अपना प्यार बनाए रखें। अगर आपको और भी वीडियो चाहिए तो इस वीडियो को like करें, share करें, comment करें। कमेंट में पूछें जो आपके डाउट्स हैं। और अभी काफ़ी ज़्यादा Pruning करने को है। अगर आपको इस तरह की वीडियोस अच्छी लग रही हैं Pruning की तो अपना प्यार दिखाएं ज़्यादा से। एक चीज़ आपको अभी ऐसे बताते हैं, इस पेड़ में सबसे पहले स्पेसिंग के बारे में भी सोचना होता है। तो ये वाली जो टहनी है ना, ये वाली, इसको हमें यहाँ से ही रिमूव करना पड़ेगा, क्योंकि इसने देखिए, चलो एक तो है कि इसमें फ्रूट तो आएंगे, पर ये डिस्टर्ब कितना कर रही है। देखिए स्पेस आपके पास है नहीं, अगर आपने पेड़ पे चढ़ना है, घूमने के लिए स्पेस रुक गया है, और ग्रोथ भी इसने मेन जो इसका मेन शाखा है, देखिए जो लीडर आपका जा रहा सेंटर लीडर, उससे ही ये टहनी यहाँ से काफ़ी ज़्यादा ग्रोथ भी ले रही है और गलत है, इसको हमें रिमूव करना पड़ेगा। तो रिमूव करके आपको बताते हैं कि कितना स्पेस बनता है और आपको ये चीज़ बहुत ज़्यादा मैटर। देखिए सेकंड बेड की Pruning मैंने की, इसका फाइनल टच आप देख सकते हैं। अगर आपको मैं थोड़ा दूर से दिखाऊं तो ये देखिए लग रहा ना पेड़, और इस तरह से, क्योंकि पता है कि मैरीपोजा के जो पेड़ है उसकी ग्रोथ काफ़ी ज़्यादा होती है, तो आपको पेड़ को काफ़ी अच्छे से मेंटेन करना है। इतना मतलब आपको मैंने बताया ना, सारी जो टहनियाँ बाहर को छोड़नी है और काफ़ी गोलाकार में रखना है पेड़ को, और काफ़ी स्पेसिंग रखनी है बीच में। अगर आप जब भी देखिए, जब भी आप प्रून करें, यहाँ पे आप देख सकते हैं स्पेस काफ़ी ज़्यादा मेंटेन किया हुआ है, क्योंकि जब आप तुड़ान करें, Pruning करें, पेड़ के अंदर चढ़ें तो आपके पास स्पेस काफ़ी होना चाहिए। ये देखिए इस साइड भी आप देखें तो काफ़ी स्पेस मेंटेन किया ऊपर तक। अभी पेड़ इसकी एज ज़्यादा नहीं है, कम छः सात साल का पेड़ है। देखिए यहाँ पे आप आइए, ये देखिए यहाँ पे डिस्टेंस, और यहाँ पे देखिए डिस्टेंस काफ़ी ज़्यादा डिस्टेंस मैंने रखा हुआ है। और इसी तरह आपको Pruning करनी है। पहले तो जो यहाँ से कट किया तो उसकी वजह से काफ़ी अच्छा स्पेस मेंटेन हुआ, सूर्य की किरण अच्छी पड़ेगी पेड़ पे और पेड़ की ग्रोथ और भी ज़्यादा अच्छी होगी और फ्रूटिंग भी काफ़ी अच्छी होती है। देखिए ये पेड़ आपके पास है, आज का तीसरा पेड़ मैरीपोजा का, और इसकी शक्ल आप देख सकते हैं। और आपको फाइनल टच आपको इसके बाद हम दिखाएंगे आपको। मेथड वही है जो मैंने आपको बताया स्टार्टिंग में, ये देखिए। तो अब फाइनल टच आपको बताते हैं कैसे हम इसको प्रून करेंगे। देखिए इस पेड़ की अब Pruning हो चुकी है। पहले ये कैसा था और अब पेड़ कैसा हो चुका है, तो इसे कहते हैं Pruning. ये देखिए प्रॉपर अगर आप देखेंगे अच्छे से तो आपको गलती कहीं भी नज़र नहीं आएगी। ये देखिए थोड़ा नज़दीक से आपको दिखाते हैं। यहाँ पे देखिए किस तरह से हमने डिस्टेंस मेंटेन करके रखा और यहाँ से टहनियों को काटा ताकि ये वाला डिस्टेंस मेंटेन हो, और यहाँ से कट दिया क्योंकि इस डायरेक्शन में जा रही थी टहनियाँ, ठीक है। और यहाँ से दिया क्योंकि अब हमने इसको डेवलप करना है। और इस साइड आइए, हमने यहाँ पे भी कट दिया है यहाँ इस पॉइंट पे, क्योंकि इस वाले एरिया को हमने स्पेस रखना था, क्योंकि इस वाले एरिया में स्पेस बिल्कुल भी नहीं था। और आप सेंटर से देख सकते हैं कितना अच्छा स्पेस हमने मेंटेन किया। आप आराम से चढ़ भी सकते हैं और तुड़ान भी कर सकते हैं, Pruning कर सकते हैं, और पेड़ में हवा, सूरज की किरणें प्रॉपर मेंटेन होगी। अब ये देखिए इस साइड आते हैं, यहाँ देखिए यहाँ पे कट किया क्योंकि यहाँ से टहनी इस साइड आ रही थी कि ये वाला गैप काफ़ी कवर कर लिया था। और यहाँ से भी हमने टहनी वो इस साइड जा रही थी कि यहाँ बिल्कुल जंगल सा बन गया था। तो ये सिलेक्शन आपकी होनी चाहिए और ये जितना ज़्यादा Pruning करेंगे, जितना ज़्यादा आप सीखेंगे, तब आपको नॉलेज आती रहेगी। तो ये देखिए फाइनल टच। और इस साइड आइए, यहाँ पे भी कट दिया क्योंकि ये वाला यहाँ से टहनी इस साइड को जा रही थी तो ये वाला स्पेस काफ़ी कवर कर रखा था। तो हमने अब काफ़ी खुला डुला हो चुका है। यहाँ भी हमने कट दिया, देखिए ये वाला स्पेस हमने काफ़ी क्रिएट किया। तो ऐसे होती है Pruning. तो।